तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CLAT और AILET. ये दो ऐसे एग्जाम्स हैं लॉ से रिलेटेड जिनको ऑल ओवर इंडिया में सबसे अहम दर्जा दिया जाता है। जी हां, CLAT के बेसिस पे आपको पूरे 22 के 22 एनएलयू में मिल सकता है एडमिशन, लेकिन AILET, AILET में सबसे इंपॉर्टेंट है एनएलयू दिल्ली, जो कंडक्टिंग बॉडी भी है और एडमिशन भी यही मिलता है। तो इन दोनों की प्रिपरेशन नेक्स्ट सेशन के लिए कैसे एक साथ कर सकते हैं, ये आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना है और दोस्तों में शेयर जरूर कर देना है ताकि दोस्तों का भी भला हो जाए, और चैनल सब्सक्राइब करना है क्योंकि लॉ से संबंधित हर एक जानकारी आपको यही इसी चैनल पर सबसे पहले मिलने वाली है। तो भैया चलिए स्टार्ट कर लेते हैं CLAT और AILET. सबसे पहले CLAT का फुल फॉर्म क्या है आपको पता ही होगा, कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, जो ऑल ओवर इंडिया में फर्स्ट रैंकिंग पे आता है। इसके बेसिस पे एग्जाम की बात करें, कॉलेजेस की बात करें, कोर्सेज की बात करें, तो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट एग्जाम लॉ फील्ड का ये माना जाता है। इसके अलावा AILET all India law entrance test इसको कहा जाता है, जो एनएलयू दिल्ली कंडक्ट करवाती है और बहुत ही प्रोमिनेंट माना जाता है क्योंकि एनएलयू दिल्ली में हर एक बच्चा चाहता है एडमिशन लेना। ये यूजी, पीजी और पीएचडी कोर्सेज कंडक्ट करवाते हैं AILET के माध्यम से एनएलयू दिल्ली। तो दोनों की प्रिपरेशन हम एक साथ कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या सारी चीजें हैं, उसको हम यहां डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रोफाइल पे आपको कौन सा कॉलेज बेस्ट होगा, मिल सकता है, क्या करना चाहिए और ऐसा सजेशन आपको चाहिए या जानकारी चाहिए, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म, जिसको फिलअप करिए और हम आपको बताएंगे कि आपके लिए बेस्ट कॉलेज क्या हो सकता है लॉ के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां 2023 और 24 के लिए CLAT और AILET दोनों की प्रिपरेशन एक साथ कैसे करें। तो भैया इसके लिए क्या है, सबसे सिंपल सी बात है कि ये दोनों लॉ के टॉपेस्ट कॉलेज माने जाते, आ, टॉपेस्ट एग्जाम्स माने जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्स हैं, एंट्रेंस एग्जाम्स हैं, और इसमें दोनों में क्या खासियत है कि दोनों में क्वेश्चंस जो हैं एमसीक्यू बेस्ड होते हैं। 150, 150 क्वेश्चंस होते हैं, याद रखिएगा पेपर में, और इनका एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, है ना, एक क्वेश्चन का, तो 150 मार्क्स का ये पेपर हो जाता है। दोनों एग्जाम जो हैं इनमें सेक्शंस भी चार ही होते हैं, same to same logical reasoning, legal aptitude, English language, maths और जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स जो इकट्ठा हो जाता है। तो सारे के सारे यही सेम टू सेम आपके कोर्सेज की बात करें या सिलेबस की बात करें तो दोनों में सेम हो जाते हैं, यानी प्रिपरेशन तो हमें इन सब की करनी है। बस दोनों में अंतर क्या है कि बस कहां से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये कंफर्म नहीं है, समझ पा रहे हैं। हो सकता है कि CLAT में जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाएं वो लॉजिकल रीजनिंग से 30 क्वेश्चन पूछ लें और यहां AILET में वहां 20 क्वेश्चन पूछे, तो बस ये चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन आपका सिलेबस दोनों का सेम है, तो आपको दोनों पढ़ने ही हैं। अब पढ़ने हैं तो बस ये थोड़ा सा बाइफरकेट कर लेना है कि किसके हिसाब से कम होगा, कहां ज्यादा होगा, वो भी मैं बता दूंगा कहां कम कैसे ज्यादा आते हैं। इसके अलावा वेटेज का ही प्रॉब्लम है मेन।
फिर भैया क्या है, बाकी सारी चीजें सेम है। यहाँ पे आपको क्या करना है, CLAT का जब आप अप्लाई कर देते हैं तो यहाँ एडमिशन आपको मिलेगा 22 एनएलयूज में। नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस जो हैं उसमें 22 कॉलेजेस ऑल ओवर इंडिया के एनएलयूज हैं, उनमें CLAT के बेसिस पे आपको एडमिशन मिलता है। बस आईलेट्स के एग्जाम में आपको एनएलयू दिल्ली मिलता है, ठीक है, जिसको सभी चाहते हैं। भैया ये इंपॉर्टेंट है जो अलग है। प्रिपरेशन के लिए क्या करना है आपको, तो प्रिपरेशन के लिए कुछ ज्यादा ऐसा करना नहीं है, same to same study plan है, उसको सेम बस थोड़ा सा चेंज करते रहना है, CLAT के लिए अलग, आईलेट्स के लिए अलग। समझ पा रहे हैं कैसे? मैंने बताया कि बस क्वेश्चन पैटर्न सिलेबस सेम है, पैटर्न अलग हो जाते हैं कि कहीं वेटेज में वहां लॉजिकल रीजनिंग से ज्यादा क्वेश्चन आ जाएंगे, यहां कम आ जाएंगे, मैथमेटिक्स के यहाँ ज्यादा आ जाएंगे, कम आ जाएंगे, यहाँ हो सकता है कि इंग्लिश के ज्यादा आ जाए, यहाँ कम आ जाए। तो बस ये ऊपर नीचे वेटेज का ही पूरा खेल है, इसके अलावा कोई समस्या नहीं है। बहुत बढ़िया है। अब यहाँ पे आपको पैटर्न और सिलेबस देख के एसेंशियल टिप्स जो हैं, वो सिंपल जो टिप्स हैं उनको देख के रखना है, याद रखना है, और भैया बाकी कोई समस्या नहीं है। अब यहां बात करो बुक्स की, तो जो हमारे अलग-अलग सेक्शंस हैं, चाहे लॉजिकल रीजनिंग की बात कर लें, मैथमेटिक्स की बात कर लें, लीगल एप्टीट्यूड की बात कर लें, जनरल नॉलेज की बात कर लें, करंट अफेयर्स की बात कर लें, तो वो सारी चीजों के लिए आप अलग-अलग बुक्स को प्रेफर कर सकते हैं। याद रखिए ये बुक्स में आपको ज्यादा से ज्यादा प्रिपरेशन किस चीज की करनी है, क्वेश्चन पेपर्स की, मॉक टेस्ट्स की, या लास्ट ईयर के जो लास्ट पेपर, लास्ट ईयर के डिस्कशन हुए हैं, पेपर जो आए हैं, उनको ही आपको बार-बार बार-बार प्रिपेयर करना है, लगाते रहना है। उससे आपको एक समझ में आ जाएगा कि मांग क्या है, मांग इन द सेंस कि किस पैटर्न के हिसाब से आपके ये क्वेश्चंस फॉलो होते हैं, कहां से क्वेश्चंस ज्यादा बनते हैं, कहां से कम बनते हैं, वो सारी चीजों का अनुभव आपको हो जाएगा। देखो यार, एज अ टीचर या गाइड करने के हिसाब से मुझे आइडिया है, लेकिन आपके हिसाब से आपको आइडिया होगा ना तो पेपर आपका अपने आप बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। तो वो सारी चीजें आपको प्रिपेयर करनी है, मैं यहाँ गाइड करने के लिए हूं ही, कोई समस्या है नहीं। यहाँ लेबल्स बस कम ज्यादा हो जाते हैं दोनों के, याद रखिएगा, ठीक है। सो अंडरस्टैंड कर लेना है क्या पेपर का पैटर्न। उसके अलावा आपको मॉक टेस्ट की प्रिपरेशन करते रहनी है। लॉजिकल रीजनिंग के सेक्शन की अगर हम बात करें तो लॉजिकल रीजनिंग में आपको क्या फोकस ज्यादा करना है, वहां पे आपको क्या है, इनका बेसिस क्या है। सबसे पहली चीज समझो कि ये क्यों पूछ रहा है, क्यों पूछ रहा है, क्योंकि आप जिस फील्ड में जाने वाले हो, लीगल फील्ड में आपको दिमाग लगाना है, आपको बहुत सारे अलग-अलग प्रकार से यहां लॉजिक्स लगाना है और अपने क्लाइंट के लिए या व्यक्ति के लिए आपको अच्छा करना है। सो वो लॉजिकल रीजनिंग आपको इसीलिए सब्जेक्ट में है ताकि आप लॉजिक्स पे कितना ध्यान दे सकते हो, कहां से कैसी गुत्थी सुलझा सकते हो, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसीलिए ये सेक्शन आपसे पूछा जाता है और ये बहुत ही अच्छा सेक्शन है, सबसे ज्यादा वेटेज यही से बनता है, ठीक है। तो भाई यहां पे <clears throat> लॉजिकल एबिलिटी आपकी चेक करते हैं, जहां पे आप समझ पाए कि लॉजिकल लिंक्स कैसी हैं, आइडेंटिफाई पैटर्न्स को समझना, साथ ही साथ करेक्टिंग करना, इनकरेक्ट करना स्टेटमेंट को, ये सारे बेसिक क्वेश्चंस होते हैं इनमें। यहाँ पे पजल को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। ये प्रिपरेशंस की बात है। आप बहुत सारे पजल्स को कई बार अपने आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो उसमें बहुत सारे पजल्स आते हैं, उनको सॉल्व करते रहोगे तो आपका रीजनिंग जो है, लॉजिकल रीजनिंग जो है वो बार-बार अपने आप में तेज हो जाएगा। तो वो कोई एक्स्ट्रा काम है नहीं, ये हम करते रहते हैं तो अपने आप आती है चीजें। बस उसके लिए पजल सॉल्व करते रहेंगे ना तो आपका अपने आप माइंड तेज शार्प होता चला जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे जो क्वेश्चन बनते हैं वो coding, direction, blood relation, syllogism, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। यहां से बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं, यहां से आपको क्वेश्चन बनते हैं। तो ये बहुत सिंपल होते हैं जब इनके बारे में आप पैटर्न समझ जाते हो या इनके टॉपिक्स के जो बेसिक टिप्स हैं, ट्रिक्स हैं, वो समझ गए ना, तो ये अपने आप से बड़े इजी क्वेश्चन होते हैं और सबसे ज्यादा मार्क्स यहां से कवर अप हो जाते हैं हमारे। तो इनको आपको फोकस कर लेना है। शॉर्ट ट्रिक्स बहुत सारी आती हैं जिनको आपको मिल जाएंगी, अभी यहीं चैनल पे ही आपको कुछ बहुत सारी चीजें मिलने वाली हैं, बेफिक्र रहिए। तो शॉर्ट ट्रिक्स हो जाएंगी, टिप्स हो जाएंगी, इनको आपको क्या करना है, ये आपको मदद करते हैं। किस चीज में मदद करते हैं, एक तो टाइम कंज्यूमिंग नहीं होते हैं, ये टाइम बचाते हैं आपका, ट्रिक्स वगैरह। तो ये सारी चीजें आपको पढ़ के रखनी है, समझनी है, ठीक है। लीगल एप्टीट्यूड की बात करें, लीगल एप्टीट्यूड के साथ क्या है कि इसकी थ्योरी को थोड़ा सा आपको स्टार्ट कर लेना है। लीगली थ्योरीज में क्या-क्या आ जाता है, जैसे टॉर्ट्स हो गए, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो गए, सबसे पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो गया भैया, इंपॉर्टेंट हो जाता है, वहीं से सारी चीजें निकल के आ जाती हैं। फिर आपका सीआरपीसी हो गया, क्रिमिनल लॉ हो गया, ये सारी चीजों को आपको बेसिक थ्योरेटिकल पोर्शन में जाके थ्योरी को कवर कर लेना है। थ्योरी कवर करने के बाद इनसे जितने भी क्वेश्चंस आ सकते हैं आपको उनको क्या करना है, बस प्रिपेयर करते चलना है। प्रिपेयर छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा क्वेश्चन, ठीक है। ये चीजें होने से, क्योंकि यही आपको पूरा पढ़ना है और इसको रिवाइज करते रहना है हर पंद्रह दिन में कर लेंगे ना, इतना ज्यादा नहीं है, बहुत इजी बन जाता है। तो ये रिवीजन आप करते रहेंगे, आपको एक बस शेड्यूल बना लेना है कि आज के दिन हमें पंद्रह दिन में ऐसा करना है, ऐसा करना है, तो वो सारी चीजें आपकी हो जाएंगी। यहाँ पे फिर भैया फैक्ट आप देखेंगे, ठीक है, सारी चीजों के लिए लैंग्वेज करेक्शन और सारी चीजें, वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है क्वेश्चन सॉल्व करते समय। इंग्लिश एक इंपॉर्टेंट हो जाता है फीचर, हमने बात करी हुई है कि लीगल फील्ड में इंग्लिश का बहुत ही महत्व है। क्यों महत्व है भाई इंग्लिश का, क्यों महत्व है? क्योंकि सारे के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं, लॉज जो बनाए गए हैं, उसको प्रेफर किया जाता है या प्रिपेयर किया जाता है इंग्लिश में। और इंग्लिश के कारण ही उसकी भाषा इतनी क्लिष्ट हो गई है कि इंग्लिश में हम आपको घुमा सकते हैं, है कि नहीं। लॉ की फील्ड ही ऐसी है, है ना। कई बार सही चीज दिख रही है उसको घुमा के हम गलत तरीके से प्रयोग कर सकते हैं, या गलत तरीके की चीज को जो घुमा के हम सही तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। तो अलग-अलग चीजें हैं जिसमें इंग्लिश अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। वोकैब, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है इंग्लिश में वोकैब। जितना अच्छा वोकैब आपका होगा उतना अच्छा आपको फायदा यहाँ होने वाला है। रीडिंग स्किल तो आप जितना हो सके रीड करते रहिए। एक न्यूज़पेपर आप लगा लीजिए, इंग्लिश वाला हिंदू लगा लीजिए, अगर ज़्यादा टफ लगता है तो बहुत सारे ऑप्शन है, टाइम्स ऑफ इंडिया और 50 प्रकार के इंग्लिश न्यूज़पेपर मिल जाएंगे, जिनको बस आपको पढ़ते रहना है। पढ़ने से क्या है, रीडिंग स्किल बढ़ेगी, उसमें आपको वोकैब्स मिल जाएंगी, नई नई वोकैब्स हो जाएंगी, वो आपको और ज़्यादा क्या कर देगी, नर्चर कर देंगी, मतलब आपको बढ़ाएंगी। ठीक है, सो यहाँ पे एरर डिटेक्शन बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं, पैरा जंबल्स आ जाते हैं आपके, है ना, फाइंडिंग द एरर आ जाती हैं, सिनोनिम एंटोनिम्स आ जाते हैं, वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ से कवर हो जाएंगी। और इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, जो CLAT के आ चुके हैं, ailet के आ चुके हैं, पेपर आपको मिल जाएंगे, मैं ही अवेलेबल यहाँ करा दूंगा, वैसे आपको इजीली ऑनलाइन मिल जाते हैं सारे के सारे क्वेश्चन पेपर, तो उसको आपको लगाते रहना। उनको आपने प्रिपेयर कर लिया तो ये मान के चलिए आपने 50 टू 60% कवर कर लिया आपका सिलेबस, और आप आगे हैं बाकी दौड़ में। ठीक है, सो इंग्लिश इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों है ये याद रखिए, आपको सिलेबस भी आगे जाके इंग्लिश में ही सारा हमें पढ़ना है। जनरल नॉलेज ये इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भैया देश दुनिया पर नजर नहीं रखोगे तो आप आगे कैसे बढ़ोगे। ये फील्ड जो आपकी है इसमें आपको निरंतर आगे बढ़ना है, अप टू डेट रहना है कि कहाँ क्या कौन सा फैसला आया, उसको हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं, कहाँ कौन सी घटना हुई, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। चाहे पर्सनालिटी हो, डेट्स हो, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आप सभी के लिए। तो भाई इन चीजों पे फोकस करने के लिए न्यूज़पेपर मैं पहले ही बता चुका हूं, जिसमें सारे काम हो जाने हैं। इंग्लिश के लिए आपका काम हो जाएगा, वोकैब हो जाएंगी, रीडिंग स्किल बढ़ जाएगी, है ना, और उसी में आपको मिल जाएंगे पजल्स, तो आपका रीजनिंग जो है वो तेज हो जाएगी। इसके अलावा करंट अफेयर्स में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है आपका न्यूज़पेपर। डेली आप न्यूज़पेपर पढ़िए, न्यूज़पेपर पढ़ने में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएंगी तो करंट का आपका कवर हो जाएगा, पर्सनालिटीज हो गई, डेट्स हो गई, है ना, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आते हैं जीएस के, वो आपको वही मिल जाएंगे, और भैया इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज वगैरह भी वहां आपको मिल जाएंगी। तो न्यूज़पेपर में आधे से ज़्यादा काम हो जाएगा। बाकी आपने बेस्ट बुक्स जो हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स की उसको कवर करना है, और साथ ही साथ बस mock test, mock test, mock test, last year के क्वेश्चन पेपर, इनको आपने कवर जितना कर लिया, आप मान के चलिए कि 80 टू 90% आपका कवर अप हो गया सारा का सारा सिलेबस। अब मुझे बताओ कि कहाँ दिक्कत आने वाली, कहाँ दिक्कत आने वाली है, तो ये है CLAT ailet, इन दोनों को साथ में कैसे प्रिपेयर करना है 2023, 24, 23, 24 के सेशन के लिए। अभी तो हो चुका है CLAT, है ना, उसकी सारी की सारी, हाँ अब तो काउंसलिंग चल रही है, तो वो सारी चीज़ें डन। नेक्स्ट ईयर के लिए अपन प्रिपेयर यहाँ साथ में करने वाले। तो ये पूरी की पूरी चीज़ें हैं, टर्मिनोलॉजी, पर्सनालिटी, सारी चीज़ें आपकी यहाँ कवर हो जाएंगी। अब मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स क्यों ज़रूरी है भाई? आप बोलोगे यार मेरे को तो लॉ बनाने हैं या लॉ पे काम करना है, लेकिन मैथ क्यों?
रीजनिंग का काम है, मेरे को करंट का काम है, इंग्लिश का काम है, मैथ का काम कहाँ है? तो यहाँ आपको मैथ का ऐसा काम है कि दो दूनी चार नहीं होने वाले आपके लॉ की फील्ड में, दो दूनी पांच करवाने हैं आपको। <clears throat> हाँ, रीजनिंग के साथ मैथ, मैथ्स आपको क्या करती है, शार्प करती है, आपकी चीजों को तेज करती है, आपकी कैलकुलेशन तेज करती है, आपका जो दिमाग है वो तेज चलना चाहिए। कहाँ चलना चाहिए? क्योंकि क्रिमिनल से तेज आपका दिमाग होगा तब तो जाके काम होगा। जी हाँ, तो इसलिए मैथमेटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और यहाँ पे आपको टिप्स और ट्रिक्स, हाँ जी, शॉर्ट ट्रिक्स के माध्यम से आपको क्या करना है, इसमें आपको क्वेश्चंस के आंसर देने। बहुत ही टफ क्वेश्चंस नहीं होते, सिंपल क्वेश्चन होते हैं। फॉर्मूला आपको याद हो गया, ट्रिक्स आपको याद हो गई, आप पे क्वेश्चन खटाखट बनने वाले बहुत तेजी से पट, ठीक है। सो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर यहां भी आपको सॉल्व करने हैं। अच्छी से अच्छी बुक्स, अच्छी से अच्छी बुक्स नहीं, कोई एक बुक को बार बार रिवाइज करते रहना है, आप अपने आप में शार्प होते चले जाएंगे। चाहे मैथ्स की फील्ड हो, आप कहोगे सर मेरे को मैथ आती होती तो मैं पीसीएम क्यों ना ले लेता, है कि नहीं? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। टेंथ बेस जो है वो आपके क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं मैथमेटिक्स के, कोई बहुत उल जुलूल क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, है ना। सो फॉर्मूला याद रखना है और बस हमें शॉर्ट ट्रिक्स पे काम करना है और बस रिवाइज करते रहना है क्वेश्चन पैटर्न्स को, अपने आप आप पे ये क्वेश्चंस बनेंगे और बहुत अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे। बस practice makes the man perfect, so वही हमें करते रहना है। और यहाँ पे टेस्ट के साथ साथ हाँ तैयारी हमें रिवीजन की करते रहना, हर पंद्रह दिन महीने में दो तीन बार हमें रिवाइज करते रहना है अपनी चीज़ों को, ताकि वो जो दिमाग में है वो निकल ना जाए और हमारे काम में आ जाए। तो भाई ये पूरी की पूरी बात हुई CLAT और AILET को मिला के, क्योंकि ये दोनों सेम है पैटर्न में और एक जब तैयारी आप कर रहे हैं तो दोनों बेस्ट चीजें क्यों ना करें। यही थी सारी बात। अब यहाँ कोई चीज़ अगर ना समझ में आई हो तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। और एक और चीज़ है, अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट हो सकता है आपकी प्रोफाइल के आधार पर, तो ये हम बताएंगे आपको। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म, जिसको फिलअप करिए और आपके लिए क्या है बेस्ट वो हम आपको करेंगे गाइड। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना है, दोस्तों में शेयर करना है और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.